गाइज, आज के इस वीडियो के अंदर बात की जाएगी कि अगर आपने baby boy कंसीव किया है, इस हिसाब से देखा जाए तो सुबह सुबह आप में कौन से ऐसे परिवर्तन आते हैं जो कंफर्म बॉय की तरफ इशारा करते हैं। इस वीडियो को पूरी तरीके से सच बनाने के लिए मैंने मेरी प्रेगनेंसी के दौरान जो एक्सपीरियंस किया, मेरी सब्सक्राइबर ने जिनको बॉय हुआ है, सुबह सुबह वो कैसा महसूस करती थी, कौन सी एक्टिविटी उनको पसंद आती थी, किन चीज़ों से उनको तकलीफ़ होती थी, उन सारे पॉइंट्स को मैंने लिए हैं जिससे आप आसानी से जान लेंगे कि जो आपका बेबी होने वाला है वो बॉय है या फिर बेबी गर्ल है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए, कुछ सीक्रेट जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। हे गाइस, मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम ब्लॉग। पहली बार अगर आए हैं इस चैनल पे, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, वीडियो को भी साथ साथ में आप लाइक कर दीजिएगा। डेली प्रेगनेंसी टिप्स की वीडियोस मैं लेकर आती हूँ जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होती है। यहाँ पे हम बात करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि परिवर्तन, सबसे बड़ी बात, जब भी आप सुबह उठते हो प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद ये चीज़ें देखी जाती है कि आपको मॉर्निंग सिकनेस की समस्या हो रही है। सुबह उठने के बाद अजीब सा थकान होना, थोड़ा सा ठीक नहीं लगना, कुछ भी सही नहीं लगना, कभी लगना कि भूख लग रही है, कभी ऐसा लगना कि नहीं बिल्कुल भी नहीं, पेट भरा भरा सा, अजीब अजीब सी चीज़ों को लगना, क्या ये बॉय का संकेत है? जैसा ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि मॉर्निंग सिकनेस बॉय के सिर्फ और सिर्फ बॉय के समय होता है। जबकि ये बात मैंने मेरी कुछ सब्सक्राइबर से की, किसी ने बताया जिनको बॉय हुआ, किसी को मॉर्निंग सिकनेस हुई, किसी को नहीं हुई। मैं अपनी बात बताऊं तो डेफिनेटली मुझे मॉर्निंग सिकनेस होती थी। अब मेरे कुछ सब्सक्राइबर जिनको बेबी गर्ल हो चुकी है, उन्होंने भी ये चीज़ें बताई कि उनको गर्ल के समय में भी मॉर्निंग सिकनेस हुई। तो इसलिए ये जो पॉइंट है ये पूरी तरीके से सच नहीं होता है, बट लोग इसे कई तरह से मान्यताओं में लेते हैं। लेकिन ओल्ड वाइफ्स की बातों का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसे कितना और किस वे में मानती हैं। जबकि मेडिकल साइंस का एक ही चीज़ कहना है कि हार्मोन्स के बदलाव के कारण ये चेंजेस हम देखते हैं। दूसरा पॉइंट के ऊपर बात करते हैं वॉमिटिंग को लेकर। वॉमिटिंग होना सुबह नाश्ता के बाद से ही बहुत सारी महिलाओं में शुरू हो जाता है। नाश्ते के बाद हो सकता है, दोपहर के लंच के बाद हो सकता है, शाम को नाश्ते के टाइम, इस तरह की चीज़ें देखी गई है। सबसे ज़्यादा दिन के अंदर या सुबह में वॉमिटिंग होना, तो क्या ये बॉय के समय में होता है? जबकि रियलिटी है बिल्कुल भी नहीं। जिन सब्सक्राइबर को बेबी गर्ल हुई है उनको भी वॉमिटिंग होती थी उनकी प्रेगनेंसी के अंदर। अब अगेन बात करते हैं वॉमिटिंग को कैसे रोका जा सकता है।
अगर आपको वॉमिटिंग हो रही है तो सबसे पहले अपने मूड को चेंज करने की कोशिश कीजिए। अब मूड आपका चेंज कैसे होगा, किसी और चीज़ पे ध्यान दीजिए। अगर आपको वॉमिटिंग आ रही है, आपको क्या पसंद है, टीवी देखना पसंद है या किसी फ्रेंड या किसी से भी बात करना पसंद है अपने मायके में चाहे जिससे भी, तो वहाँ फ़ोन करके बात कीजिए। अपने माइंड को ना डाइवर्ट करने की कोशिश कीजिए। साथ में ऑरेंज का जूस पीजिए या नींबू पानी लीजिए, कुछ भी ऐसा लीजिए जिससे आपका मूड और आपका दिमाग दोनों चेंज हो जाए। हर बार यही कुछ चुनिंदा स्टेप को फॉलो किया जाता है जिससे बार-बार वॉमिटिंग की समस्या नहीं होगी। आप कंसीडर कीजिए खुद को एक सप्ताह या दस दिन वॉमिटिंग से कंट्रोल अगर आप करती हैं तो अगेन ये आपकी आदत बन जाएगी, फिर प्रेगनेंसी में वॉमिटिंग नहीं होगी। मुझे नहीं होती थी क्योंकि जब भी मेरा मन करता था ऐसा कुछ वॉमिटिंग का, मैं अपने माइंड को डाइवर्ट करती थी, क्योंकि मेरे डॉक्टर ने ये चीज़ें बताई थी कि अगर प्रेगनेंसी के टाइम आप वॉमिटिंग करते हो तो जो आपने बैलेंस डाइट लिया है, सही न्यूट्रिशन लिया है बच्चे के लिए, वो बच्चे तक नहीं पहुंचता है क्योंकि वो बाहर आ जाता है। तो एक माँ की ही जिम्मेदारी बनती है कि आपके बच्चे तक सही मात्रा में सही समय पे ऑक्सीजन भी पहुँचे, न्यूट्रिशन भी पहुँचे, ये सब कुछ के लिए आप ही को सोचना है। गाइस, इस वीडियो के अंदर मल्टीपल पॉइंट्स को मैंने बताया, उन सब के रीज़न जो भी मेडिकल साइंस का कहना है वो भी बताया, जिससे आप ये जान लेंगी कि baby boy या बेबी गर्ल का कंफर्म ये कनेक्शन नहीं है, होने को कुछ भी हो सकता है। गाइस, ये चैनल और ये वीडियो जेंडर प्रेडिक्शन का बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं दे रहा है। मिलती हूँ मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।